दोस्तो अगर आप लोग केबल और केबल कक्छा दस्वी पास हैं तो आप सभी लोग eligible हैं आवेदन करने के लिए आगे आपको संपूर्ण जानकारी दिखाने वाला हूँ आप लोगों से छोटी से request होगी कि अगर आप लोग भी केबल और केबल कक्छा दस्वी पास हैं मिनमम 33% के साथ और अभी तक आप लोगों के पास किसी भी तरह की private या सरकारी नोकरी नहीं हैं और आप सभी का सपना है साल 2021 के आखरी के अंदर एक अच्छी सी जॉब को आपके काम की लगे तो अभी के अभी इस वीडियो को एक लाइक कर दें और आगे आने वाली वीडियो की अपडेट को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बिल नोडिविकेशन को आन करना बिल्कुल भी मिस मत करिएगा काफी important वीडियो होने वाली है water department की तरफ से आप सभी के लिए latest notification आ चुका है दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आप सभी को इस विकनसी के बारे में कुछ खास बाते बताना चाहूंगा जिसके बारे में आप सभी को जानकारी होने चाहे सबसे पहली और main बात की आपको आवेदन करने का काफी जाद करेंगे फोरम कैसे फिल करना होगा कौन सी गलतिया नहीं करनी है जिस वज़े से आपका फोरम कैंसिल कर दिया जाए सारी चीजों के बारे में आगे बात करेंगे बस आप लोग बीडियो को देखते रहेगा सेकेंड नमबर ये कि और इंडिया लेवल की जाब आ चुकी है आप लोग भारत के किसी भी राजसे आवेदन कर सकते हैं थर्ड नमबर ये कि मेल एंड फी मेल यानिकी महिला और पुरुस दोनों के टेगरी के कैंडिडेट आवेदन करने के लिए एलिजबल होने वाले हैं फोर्ड नमबर ये कि आपको 19,000 से लेकर लगभग यहां पे 63, 60,000 रुपय तक का बेतन दिया जाएगा जो की आगे मैं नोडिविकेशन में इद्दम क्लेरिफाई करने वाला हूँ इसके बाद आपका जो अप्लिकेशन सुल्क है यानि की आवेदन सुल्क वो बिलकुल फ्री रहेगा इसके बारे में नोडिविकेशन में साब साब जान ऐसे और भी कई सारी वेकेंसी आ चुकी यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे इनके बारे में हम बात में बात करेंगे क्योंकि काफी इंपोर्टेंट है लेकिन आपको सबसे पहले मैं अभी जिस वेकेंसी के बारे में बात कर रहा हूँ आप लोग यहाँ पे देख पाए ग्रुप C की पोश्टें हैं अपलीकेशन फॉरम भी आ चुका है और SCD की यहाँ पे आपको वेकेंसी मिलेंगी जर्णल के लिए 15 वेकेंसी हैं आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं टोटल अमबर वेकेंसी के बारे में अगर आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे तो आपको 19,900 से 63,200 का बेतन दिखेगा और यहीं पे अगर बात करें एज के बारे में तो 18 से 27 साल प्लस 5 एर का आपको एज में रिलेक्सेशन भी मिलेगा एजुकेशन क्वालिविकेशन के अंदर यहाँ पे मैट्रिकुलेशन फ्रॉम एरेका और्गनाइजड बोर्ड के बारे में जानकारी दी गई है यानि कि आपका यहाँ पे जो एजुकेशन है उखेबल दस्वी पास मागा गया है अभी यह तो हो गए Employment News की बात इसी के नीचे एड है आपका मेन जो नोडिविकेशन है यहाँ से आपका स्टार्ट होगा आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं पूरा का पूरा नोडिविकेशन और आपलाइन फॉरम आपको यहीं पे मिल जाएगा और इसके बाद यहाँ पे South Western Reason आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं नीचे करेंगे यहाँ पे आपको देखे जानकारी दी गई है नमबर वेकेंसी के बारे में यहाँ पे आपको category wise वेकेंसी मिल जाएंगी और एज के बारे में अगर यहीं पे हम बात करें तो 18-17 प्लस 5 एर का एज में relaxation तो आपका 18 से लेकर 32 साल की एज यहाँ पे चल जाएगी इसके बाद आपका आता है कि आप लोग आवेदन कब से लेकर कब तक करेंगे यह आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे आपको जानकारी दी गई है closing date के बारे में और इसी के साथ साथ यहाँ पे और भी कई सारी यहाँ पे जानकारी दी गई है इन पे आपको focus करना होगा इसके बाद education है education के अंदर matriculation from a record night board आपको इस बात का ध्यान रखना है कि दसवी पास हैं तो apply कर सकते हैं और यही पे अगर हम बात करें कि players और posting तो anywhere in India यानि की भारत के अंदर आपको कहीं भी posting दी जा सकती है promotion के बारे में बात करें तो 2 साल में और इसके अलाबा description और duty उसके बारे में बात करें तो आप लोग check out कर सकते हैं इसके बाद अगर बात करें कि last date apply करने की क्या रहेगी तो आपको 31.122 सामके 5 बे तक कर समय दिया गया है यानि कि notification जारी होने से लेकर 45 दिन का समय है apply करने के लिए दिन नीचे आएंगे other information है note करके कुछ जानकारी है और आपको application forum भी यहीं पे मिल जाएगा application forum फिल करना काफी easy है वैसे तो आप लोग यहाँ पे check out कर सकते है full name है, father's name है, date of birth है, age है, gender है, category है, nationality है, permanent address है, address for correspondence है, education detail है और यहाँ पे driving detail है, और यहाँ पे experience detail है, और जो भी जानकारी यहाँ पे मागी गई है, आपको दे देनी है, signature of applicant है और यहाँ पे आपको place और date मिल जाएगा, easily आप यहाँ पे forum फिल कर सकते हैं अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं पूरी जानकारी प्रोवाइड कराऊं, तो इस speedo को आखरी तक जरूर देखेगा तो दोस्तो आज की speedo में हम बात करें, जल विभाग की तरफ से आचुकी नई भरती 2021 के बारे में, जिसके लिए offline आबेदन अल्रेडी शुरू हो चुके हैं अगर आप लोग cable और cable दस्वी पासें तो आप लोग आबेदन करने के लिए eligible होने वाले हैं male and female यानी की महिला और पुरूस दोनों के टिगरी के candidate बिलकुल फुरी में आबेदन कर पाएंगे All India level की job है और All India में कहीं भी आपकी posting भी की जा सकती है बेतन आपको 63,200 रुपय तक का दिया जाएगा और जो post name आपको मिलेगी हो SCD की मिलेगी और आकरी date आवेदन करने की 31,200 की रखी गई है आपको ध्यान में ये रखना है कि आपको इस date तक apply जरूर से fill कर देने हैं और इस वीडियो को आकरी तक देखना है चले चलते हैं आज के अपने main topic और official website पर दोस्तो आपको आवेदन करने का notification डाउनलोड करने का और बाकी सारी डीटेल में जानकारी देखने का link वीडियो के description में और आप लोग जहाँ पे comment करते हैं first comment के अंदर pin कर दूँगा तो आप लोग यहाँ पे click करके आ सकते हैं यहाँ पे आने के बाद आप लोग देख पाएंगे Central Ground Water Board Recruitment है 2022 के लिए apply आपको offline करने होंगे अधिक जानकारी के लिए linkworking.org की आप लोग official website पे जा सकते हैं इसके बाद यहाँ पे आएंगे तो आपको various number of vacancy मिल जाएंगी और बात करें post name की तो आपको SCD की पोश्टे भी मिल जाएंगी important date की बात करें तो forum भरे जाने अल्रेडी सुरू हो चुके हैं जिसकी आकरी date 31 जनवरी 2022 की रखी गई है आपकी जो उम्र है वो कम से कम 18 और अधिक सदिक 32 साल की होनी चाहिए बित relaxation के साथ और application piece बिलकुल free है चाहे आप किसी भी category के candidate के उना हो देन यहाँ पे आपको top 5 government job today की list मिलेगी आप लोग click here पे click करके जिस किसी भी government job के लिए लेजबल है आभेदन कर सकते हैं इसके बाद आपका organization है जो की central ground water board होने वाला है जिसको आप लोग sort में cgwb भी बोल सकते हैं इसके बाद यहाँ पे vacancy distribution है यानि की आप लोग कौन-कौन से राज्यों से apply कर सकते हैं तो all India level की जवाब आ चुकी है आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेदन कर सकते हैं बात करें बेतन के बारे में तो बेतन आपको 19,900 रुपए से लेकर 63,200 तक का दिया जाएगा लेबल दो के अंदर परमन्त का इसके बाद आपका education है जहाँ पे केबल और केबल matriculation यानि की दस्वी पास मागा गया है इसके बाद कैसे आपको आवेदन करना है तो आवेदन आपको जो है तो लिंक मिलेगा वीडियो के description में उस forum को भर के send करना होगा 31 जनवरी 2022 तक इसके बाद यहाँ से नीचे आएंगे तो आपका selection कैसे होगा तो यहाँ पे बिना किसी exam के cable और केबल trade test और skill test के base पे आप सभी का chain होने वाला है दिन यहाँ पे बात करें important links के बारे में तो आपको यहाँ पे apply का link मिलेगा download notification और official website का आपको यहाँ पे link working.org की website पे आजाना है निकोज यहाँ पे आपको काफी अच्छे से बड़े से update देखने को मिल जायागा आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं cgwb यानि की central ground water boat equipment है 2022 के लिए आप एदन आपको offline करने होंगे various post vacancies के लिए आपको सारी जानकारी यहाँ पे चेक आउट करनी है चेक आउट करने के बाद नीचे आना है या download कैसे करना इसके बार इम बता देता हूँ यहाँ पे आने के बाद आपको simply यहाँ पे यहाँ पे click here की button है click करना है click करके रखना है आपको यहाँ पे press करके रखना है जब आपको यहाँ पे download का link दिखे तो आपको इस download की link पे एक बार click करना है इसके बाद आप download की बटन पे click करके अपने notification को keep file की बटन पे click करके keep कर सकते हैं और open download होने पर open कर सकते हैं forum भी मिल जाएगा notification भी मिल जाएगा आप लोग उसको simply read करिये और जितना जल्दी हो सके चैनल को subscribe कर लें और bill notification को जरूर on करें मिलते हैं अगली वीडियो के साथ next update में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद